नमस्कार दोस्तों, one of the stated goals of my channel is to bring Anand and सुकून in people's life. Towards this this video is there, please watch it till end. थोड़ा गहरा ज़रूर लगेगा लेकिन it will alleviate pain, emotional pain, emotional suffering in case you are suffering from one. किसी भी एज ग्रुप में आप हो तो ये वीडियो आपके लिए एप्लीकेबल है एंड इससे आपके जीवन में I am sure clarity, सुख और आनंद की प्राप्ति की तरफ जाएंगे। क्योंकि अगर पीड़ा कम होती है तो पीड़ा का कम होना ही सुख की तरफ बढ़ना है। And it is all relative, कोई एकदम एब्सोल्यूट सुख की कोई स्टेट नहीं है, लाइफ ऐसे ऐसे चलती है। तो जी आप देखिएगा, आप ट्वेंटीज़ में हो सकते हैं या आप सेवेंटीज़ सिक्सटीज़ में हो सकते हैं। हमारे जीवन में ऑल अराउंड अस अगर हम देखें, माता पिता को प्रॉब्लम हो सकती है, हेल्थ इश्यूज़ हो सकते हैं, आपके हेल्थ इश्यूज़ सिबलिंग को आ सकते हैं, बच्चों की मैरिटल लाइफ के इश्यूज़ हो सकते हैं अगर आप बड़े हैं। आपकी लाइफ में जो आपके निकटतम लोग हैं, खून के रिश्ते मैं कहूँगा, या इवन दोस्त भी, मैं दोस्त तो मैं नहीं इंक्लूड करूँगा, इमीडिएटली खून के रिश्ते जितनी एक्चुअली Emotional Pain वगैरह देते हैं, दोस्त तो चेंज हो सकता है, दोस्ती टूट सकती है, तो I will restrict myself to खून के रिश्ते। पेरेंट्स को कोई पीड़ा है उसकी वजह से आप पीड़ा में हैं, या बच्चों को कोई पीड़ा है, या वाइफ को कुछ हो रखा है, या आपको आ, समझ नहीं आ रहा लाइफ को कैसे हैंडल करें। It can be an health issue, it can be a marital issue, it can be somebody's great financial issues और some stress which they are having. तो आपको एक बेसिक टर्म या एक लाइन याद रखनी है जो मैं बोलूँगा, एंड उसको आप लिख लें अपने कहीं पे, एंड अपने आसपास वालों को भी बताएं ये चीज़ ताकि उनकी लाइफ में भी आए। एंड इससे हम बहुत, it is not possible कि हम कनेक्ट ना हो पाएँ अगर हमारे किसी यारे प्यारे को बहुत इश्यूज़ हैं लाइफ में, बट आप एक लाइन को याद रखें जी, ये मंत्र ही है एक तरह से, गुरु मंत्र। हम सब जन्म के साथी हैं, कर्म के नहीं। जहाँ आप पैदा हो गए, आपका भाई, आपकी बहन, आपके बच्चे, तो ये साथी हम बने जन्म की वजह से। कर्म हमारा अलग-अलग है। पास्ट पेंडिंग कर्मास जो मैं एस्ट्रोलॉजी में बहुत अच्छा सिखाता हूँ, उसके तहत ये एक डेढ़ घंटे का सेशन है एलिवेट करने वाला। आप एस्ट्रो क्लासेस भी ज्वाइन कर सकते हैं प्लैटिनम मेंबरशिप लेके, लेकिन नहीं भी करना चाह रहे तो मैं इस वीडियो के तहत उस चीज़ को यहाँ आप लोगों को समझाना चाह रहा हूँ कि जीवन में अगर आपके किसी यारे प्यारे ने खूब दारू और सिगरेट पी तो वो उसने कर्म किया, उसमें आपका कोई रोल नहीं था। तो उसकी अगर वो सफरिंग होंगी तो yes, वो आपको भी इफ़ेक्ट करेगा, लेकिन आपको ये डिटैच होकर मदद करनी है जितनी हो सके। फिज़िकल मदद हो सके, इमोशनल हो सके, फिनेंशियल हो सके, विदाउट बीइंग टोटली लाइक कि ये तो बहुत गलत हो रहा है। बिकॉज जो भी आदमी कुछ भी भुगत रहा है, अगर आप उसको ये लेके चलें कि कुछ भी जो हो रहा है उसके पीछे एक कुछ कर्मा थ्योरी चल रही है, तो आप अपने आप को मिजरेबल नहीं करेंगे। That is one. The second thing is कि अगर आप ही वीक हो गए, आप ही लाइफ में आप ही का मोजो चला गया, आप ही उन्हीं के साथ डिप्रेस हो गए, तो फिर आप किसी कैपेसिटी में नहीं है उनको मदद करने की। क्योंकि अगर अगर स्पाउस है आपका, आपका बच्चा है, आपका माता पिताजी हैं, आपका भाई बहन है, ये उनके रिश्ते हैं, अगर वो किसी भी चीज़ से सफ़र कर रहे हैं तो उनके साथ you should not be going down. And एक लिमिट ही है जब तक आप उनको मदद कर सकते हैं, ये एहसास भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वो जो कर्म है उनको भोग के ही जाना है, भुगत कर ही जाना है, जो भी करा हुआ है। तो उसमें आप अपनी लाइफ को जीते रहें, बिकॉज मेरे पास कंसल्टेशन में बहुत केसेस आ रहे हैं इस तरह के, जहां बहुत, क्योंकि जिसको पीड़ा है उसको तो होश ही नहीं है मदद सीख करने का। मदद सीख तो निकटतम आदमी कर रहा है, विच इज़ फाइन, लेकिन वो निकटतम आदमी का हाल almost if not hundred percent eighty percent उस इंसान की तरह हो गया over a period of staying with that person. And ये कहना बहुत आसान है, इफेक्ट मत करो। यहाँ तो वीडियो बना के मैं बिल्कुल नहीं एग्री, बिल्कुल नहीं ये नहीं कह रहा कि ओहो ये बहुत ईजी है करना, बट then I said सुखी रहना खुशी रहना is not easy, it is simple. जो भी मैं टेक्निक बताता सिखाता हूँ, they are all simple but not easy. Just because something is very simple doesn't mean it is easy. So simple है, ईजी बिल्कुल नहीं है। आप अपनी लाइफ में प्लीज़ इसको फॉलो करो। Have that detachment, have your own agendas, have your own personal growth. बहुत परिवारों में मैंने देखा है कहीं कुछ ऐसा हो गया, सालों साल वो प्रॉब्लम चल रही है, उस परिवार ने ग्रो करना ही बंद कर दिया। भाई बच्चों का क्या कसूर है अगली जनरेशन का? और जिस तरह की बीमारियां हो रही हैं, पहले क्या होता था, 56 58 रिटायरमेंट एज होती थी, बंदा 60 पे निपट जाता था क्योंकि लाइफ एक्सपेक्टेंसी कम थी। अब लाइफ एक्सपेक्टेंसी का डाटा आ गया है, दो साल बढ़ गई है, though I was expecting more. Delhi वाले तो पिचहत्तर छिहत्तर साल, विच इज़ वेरी गुड. Delhi में बोलते हैं पोल्यूशन की वजह से उम्र कम है, मैं कह रहा हूँ अगर पोल्यूशन ना हो तो शायद 81 हो जाता है। I don't know, I don't think so pollution age इतनी ले जाता है, एज में और भी फैक्टर्स हैं, ठीक है। सो दिल्ली वाले मुबारक हो, आप छिहत्तर साल टच कर रहे हैं। एंड हर दस साल दो से तीन साल एज इंडिया में एक्सपेक्टेंसी बढ़ेगी, लाइफ एक्सपेक्टेंसी एवरी डिकेड दो से तीन साल बढ़ेगी। तो जो अभी तीस साल का है He can be rest assured कि वो 85-90 टच करेंगे। एज एन एवरेज बोल रहा हूँ, एज एन एवरेज जो अभी थर्टीज़ में है, ट्वेंटीज़ में है या इवन फोर्टीज़ में भी हैं, they will all go above 85 because expectancy average वाली बढ़ रही है। तो जब ये बढ़ेगी तो ये पीड़ाएँ और देखने को मिलेंगी। पहले पीड़ा नहीं देखने को मिलती थी, क्योंकि अभी क्या है, वो अजीत का कोई जो, जोक था ना कि क्या कोई लिक्विड ऑक्सीजन में डाल दो, क्या इसको सांस नहीं आएगा, ऑक्सीजन जीने नहीं देगा, लिक्विड में सांस नहीं ले पाएगा, some बेहुदा joke was there. But what example I want to convey with that is कि जो मेडिकल साइंस है ना, ये आपको मरने तो नहीं देगी, लेकिन quality of life will suffer. And when the quality of life suffers for one family member, then it is natural that it others will also suffer. You can't wish away bad things कि अरे यार फैमिली मेम्बर को, लेकिन आपको उससे डिटैच होकर अपनी लाइफ को जीना है। एंड अभी बहुत इंडियंस को सेवेंटीज़ एटीज़ में जीना ही नहीं आता, ये भी सच्ची बात है, because हम कभी इस में गए ही नहीं, पहुँचे ही नहीं। एक जनरेशन थी जो कभी पहुँची ही नहीं और वो जनरेशन सिखा ही नहीं पाई। तो अभी रोल मॉडल्स नहीं है इंडियंस के पास कि how to age gracefully in seventies and eighties. If I see 20 people in seventy eighties, and लोग थोड़ा सेंसिटिव चीज़ है, डायलॉग मैं बोलूँगा, but then this is what I see and you tell me whether you agree with me और not. Not more than 10% people in their 70s and 80s know how to grace, how to age gracefully. There has to be grace. You understand the term grace? मैं middle middle class, upper middle class की बात कर रहा हूँ। ग्रेसफुली नहीं आ पा रहा, चिड़चिड़ापन, बिटरनेस, लाइफ को इंजॉय नहीं किया, इस तरह की चीज़ें हैं। मैं लोगों को एक डायलॉग मारता हूँ, एक मंत्र देता हूँ, एक चीज़ बोलता हूँ, जीवन को ऐसे जी रहे हैं लोग कि कभी मरेंगे नहीं, और मर ऐसे रहे हैं जैसे कभी जिए नहीं। And this is something which I will be telling frequently in my videos. Even आपको लगे हाँ यार सुन लिया था, पर फिर भी सुनाऊंगा, नया ऑडियंस है, आप भी सुनाओ, सबको सुनाओ। एंड इस चीज़ को याद रखो, जियो ऐसे कि पत, पता हो कि कभी भी मर सकते हो, वो वैसे जीना है। और जब मरने का समय आए, जब भी आए वो, ठीक है, तो रिमेंबर that जिए थे, जिए थे, अच्छे से जिए थे, भरपूर जिए थे, तो भरपूर जियो, जो करने का मन है करो। पर चक्कर क्या है, आज़ादी बहुत चीज़ों से नहीं है। तभी मैं कह रहा हूँ ये चैनल बहुत गहरा है, सारे लोग नहीं समझे अभी तक इसका। पुराना वेदांत का सिस्टम डिस्कवर करके फ्रेश तरीके से परोस रहा हूँ। नौकरी सीरीज़ है, मैरिटल सीरीज़ है, रियल एस्टेट सीरीज़ है, मनी माइंडसेट सीरीज़ है, डिसीजन मेकिंग सीरीज़ है। प्लेलिस्ट में जाओ, सीरीज़ देखो कितनी है।
सबके डॉट्स जो कनेक्ट करने लग जाएगा, गुरु कभी पका पकाए नहीं देगा, because everybody doesn't deserve it. कोई कुंजी नहीं आएगी यहाँ से, क्योंकि वो भी अगर कर दूँ तो भी सबका भला नहीं होगा। तो जो मेधावी छात्र हैं और चैनल को फॉलो कर रहे हैं, आपसे मेरे को पूछना है, क्या आप डॉट्स बनाने शुरू करें आपने हर चीज़ के? Because every video of mine is mostly related, all series are inter related, all are verticals, you can't do without one. You will have to have the knowledge of everything. लोग ये कहते हैं नहीं बस ये एक तरह की वीडियो बन जाए, एक तरह की नॉलेज हो जाए, because people are used to that. अरे जब हम बैलेंस थाली खाते हैं तो वहाँ भी तो हमें सब कुछ चाहिए। सिर्फ फैट से काम चलेगा, प्रोटीन से चलेगा, सिर्फ कार्बोहाइड्रेट से चलेगा, विटामिन मिनरल्स नहीं चाहिए, सारी बैलेंस डाइट होनी चाहिए ना एक अच्छी लाइफ। उसी तरह जो थॉट प्रोसेस है, जो क्लैरिटी है और जो आपका 360 डिग्री पर्सपेक्टिव होना चाहिए हर चीज़ पे, वो डेवलप करने की कोशिश है इस चैनल के माध्यम से। आप लोगों को समझ में आती है, अच्छी लगती है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। एक एक अल्फ़ाबेट की जगह थोड़ा थोड़ा मैं चाहूँगा आधी एक लाइन भी लिख सकते हैं। एंड ये वाले वीडियो की अगर गहराई आप समझें तो प्लीज़ लिखना कि we have understood and we will follow and we will tell others, because ये वाली चीज़ ऐसी है कि भैया बता दो अपनी अपनी, because सारे फैमिली मेम्बर्स अगर सेम पेज पे होंगे तो लाइफ को अंडरस्टैंड करने का मज़ा अलग आएगा। तो रिमेंबर दिस थिंग, हम सब जो फैमिली मेम्बर्स हैं हम जन्म के साथी हैं, कर्म के नहीं हैं। हमें अपना अच्छा कर्म कंटिन्यू करना है, कुछ होने से अपना रोकना नहीं है। हम सब यूनिक हैं एंड किसी पर्पस के लिए आए हैं। जस्ट because कोई आपके साथ लेफ्ट राइट कुछ हो रखा है doesn't mean you will stop living your life. Yes, you will try your best to help, but from a distance. जब एक आदमी डूब रहा होता है और जो एक्सपर्ट स्विमर जाके बचाता है ना, उसके जाके चिपकता नहीं, क्योंकि वो भी उसको डुबवा देगा। All of you who know swimming, all of you have learn swimming, all of you have taught swimming will know this what I am saying. वो आर्म्स लेंथ पे रखता है, दूर रखता है और उसको बस उतना ऊपर रखता है कि वो पानी पी के डूबे नहीं, लेकिन बीच बीच में सांस लेता रहे, लेकिन अपने ऊपर लटकाता नहीं, because उसको इतना भय होता है क्योंकि वो आप पे लटक लेगा, दोनों ही डूबोगे फिर। वो तो डूबेगा ही डूबेगा, वो डायलॉग सुना, हम तो डूबेंगे सनम तुम्हें भी ले डूबेंगे, तो वो वो वाला काम रहता है। तो वही चीज़ है, साइंटिफिक वे में भी बता रहा हूँ, एज एन एस्ट्रोलॉजर भी चीज़ें बताता हूँ, एज ए लॉजिक गाय भी बताता हूँ, ताकि हर तरह का ऑडियंस जुड़ा रहे, यंगस्टर्स, पुराने, नए। तो प्लीज़ इस चीज़ को स्प्रेड करिएगा लोगों के साथ, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है मेरे हिसाब से। Thank you very much.